तो हेलो जी नमस्ते, कैसे हो आप लोग? तो चलो आज फिर से केक आप लोग को बना करके दिखाऊंगा जो कि बेबी शार्क केक बनाएंगे और भी ब्लू कलर पे। और बेबी शार्क भी मैं बना करके आप लोग को दिखाऊंगा फॉन्डेंट से कैसे बनाना है। तो वीडियो पूरा देखना तो आप लोगों को कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा, ठीक है। और कैसा बना है वो भी कमेंट में ज़रूर बताना, और पेज पे नहीं तो फॉलो भी कर लीजिएगा क्योंकि फॉलो वीडियो देखते हो आप लोग, फॉलो नहीं करते हो। ज़्यादा बड़ा ये केक नहीं बनेगा, टू के जी में बनेगा। और वैसे भी ज़्यादातर ऑर्डर ना टू के जी में ही रहता है, बाकी स्टेप केक का और थ्री के जी फोर के जी ऐसा नहीं, टू के जी ज़्यादा रहता है अपने पास जो भी है। और नहीं तो सीधा स्टेप केक फाइव के जी का, ये दो ज़्यादा रहता है। थ्री के जी का कभी कभी आता है, मतलब ऐसा गलती से, <laughs> लेकिन टू के जी का अक्सर रहता है, ठीक है। क्योंकि छोटा केक लगभग चाहिए होता है सबको, ज़्यादा बड़ा शायद सेलिब्रेट नहीं करता होगा जो लेकर के केक जाता होगा। और ये वाला भी जो केक बनेगा ना फर्स्ट बर्थडे के लिए बनेगा, क्योंकि कस्टमर से पूछा भी था कितना बर्थडे का था, तो उन्होंने बोला फर्स्ट बर्थडे का। तो चलो बोला ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, मैं बना करके देता हूँ। तो केक आइसिंग हो गया मेरा, देख सकते हो पूरा कंप्लीट। और इसमें मैं बेबी शार्क बनाने के लिए मैं छोटा सा बनाऊंगा, तो वाइट को पहले राउंड करना है। ये वाला कैमरा स्किप हो गया था, मतलब मैं बता देता हूँ, ठीक है। छोटा सा फोंडेंट लेना है, वाइट को पूरा राउंड करना है और फिर कोई गोल कटर से ग्रीन कलर का ऐसा कट कर लेना है, देख सकते हो, और ऊपर से चिपका देना, जो कि मैं भी वैसा ही किया हूँ, तो वो हो जाएगा। और फिर रेड कलर का ऐसा कट करना राउंड, और उसको बीच से काट देना और फिर उसको भी ग्रीन कलर में लगा के सटा देना, ये देख सकते हो, ऐसा चिपका देना। और उसके बाद इसका जो टीथ यानी कि दांत रहता है वो कट करके लगाना होगा। तो ये देख सकते हो छोटे छोटे कट क्यों ऊपर और नीचे इसको हमें लगा देना है, एक्स्ट्रा जितना होगा कट कर देना है। और उसके बाद इसका जो साइड का रहता है पंख वंख जो भी पूँछ वगैरह सब इसको बनाना पड़ेगा। और इसका भी आँख बनाया देख सकते हो। बस इतना ही, मतलब देखने से वैसे भी आप लोगों को समझ में आ जाएगा कैसे क्या इसको करना रहता है। और वैसे भी मैं मतलब आइसिंग करने के बाद आप लोगों को फॉन्डेंट का वर्क दिखा रहा हूँ, ठीक है, लेकिन ये पहले करके रख लेते हैं हम लोग, वैसे तो कोई बताएगा नहीं, लेकिन कभी भी अगर कुछ ऑर्डर रहता है तो फॉन्डेंट का आप पहले से रख लो बना करके, वैसे भी जल्दबाजी का टेंशन नहीं होगा। और अगर आप ऐसा सोचोगे कि केक हम साइड में आइसिंग करके रख दें फ्रिज में, उसके बाद हम काम करें, तो नहीं, ऐसा नहीं करना कभी भी, क्योंकि क्या होगा ना, अगर आप क्रीम रख दोगे और फिर क्रीम सूख जाता है, फिर कहीं भी हाथ लगेगा तो पूरा क्रीम ख़राब होगा, आप उसको रिपेयर भी नहीं कर सकते। और फॉन्डेंट का काम आपका पहले से किया हुआ रहेगा, और तुरंत आइसिंग करो, तुरंत सेट करो, थोड़ा बहुत कहीं अगर बाई चांस लग भी जाता है हाथ से तो तुरंत आप फिनिशिंग कर सकते हो अच्छे से। ये देख सकते हो मेरा बन चुका है और अच्छे से पूरा सब कुछ मैं बना लिया था। मेरे को इसमें पाँच बनाना था तो पूरा कंप्लीट अच्छे से बनाया। और बाकी साइड का इसका जो भी इसमें काम था फॉन्डेंट मतलब थोड़ा बहुत साइड का भी, वैसे भी तो लगभग केक वही रहता है ना, साइड से सिर्फ यूज होता है। और अगर आप पूरा चाहो तो पूरा भी कवर कर सकते हो, जो कि कोई कोई कभी कभी ऑर्डर आ ही जाता है वो भी। तो छोटे छोटे आइटम जितना बनाना था सब मैं बना चुका हूँ। और बाकी चलो ग्रीन का बनाएंगे। तो ग्रीन वाला क्या करना है, टेढ़ा मतलब तिरछा कट करना, देख सकते हो एक बार इधर से एक बार उधर से, ठीक है। इसको पूरा फोल्ड कर देना है, एक जगह से पकड़ना, देख सकते हो ऐसा हाथ जैसे मैं घुमाया हूँ वैसे घुमाना है। लेकिन फॉन्डेंट को मैं 10 सेकंड से 15 सेकंड गर्म किया हूँ तब जाके, क्योंकि ये फिर सूख जाएगा, पूरा टाइट हो जाएगा, फिर लगाने में ईजी रहेगा। और आपके पास अगर माइक्रोवेव नहीं है, जैसे माइक्रोवेव में गर्म करता हूँ 10 से 15 सेकंड, माइक्रोवेव नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप पहले से बना करके इसको रख लेना, थोड़ा कॉर्नफ्लोर मिक्स करके ऐड कर, मतलब अगर गर्म नहीं करते हो ना तो जो फॉन्डेंट रहता है ना उसको कॉर्नफ्लोर में अच्छे से थोड़ा मिक्स करना, थोड़ा टाइट हो जाएगा, उसके बाद कुछ भी बनाना तो क्या टाइट ही रहेगा, ऐसा लूज नहीं रहेगा, ठीक है। तो देख सकते हो ये सब कुछ मैं बना चुका था, अब इसे टॉप में सेट कर रहा हूँ और बाकी साइड साइड से भी जितना जो भी डिज़ाइन है वो हमें इसमें करना पड़ेगा और बहुत ही आराम से करना, क्योंकि देखो कहीं भी हाथ टच होगा ना तो केक ख़राब होगा, तो वो चीज़ आप लोग कभी भी ध्यान रखना, क्योंकि देख सकते हो जो आइसिंग किया हो ना कितना अच्छा फिनिशिंग से हुआ है, ठीक है। और उसमें अगर कहीं हाथ लग गया तो फिर पूरा मेहनत बेकार चला जाएगा और केक देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि जितना फिनिशिंग रहेगा ना उतना केक देखने में अच्छा लगता है। तो जो भी फोंडेंट का इसमें बनाया था सब देख सकते हो एक एक करके और आराम से धीरे धीरे करके सेट कर देंगे।
और
वैसे भी कुछ कुछ पार्ट इसमें मैं दिखाया था बना करके कटिंग वाला, और बाकी कुछ कुछ नहीं दिखा पाया हूँ, पर कोई दिक्कत नहीं, आप लोग देखने से तो समझ ही जाओगे। और वैसे भी सिंपल है सब, ज़्यादा कुछ इसमें हार्ड नहीं है जो कि नहीं बनेगा आप लोग से, बहुत ही सिंपल है। अगर कुछ भी इसमें डाउट अगर रहता है आप लोगों को कि कैसे किया हूँ तो आप कमेंट भी कर सकते हो, क्योंकि लगभग कमेंट का रिप्लाई तो मैं सबको कर देता हूँ। और प्लस नहीं तो इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, Sunil Cake Master के नाम से है, तो आप चाहो तो वहाँ पे भी मैसेज करके बात कर सकते हो अगर कुछ भी जानकारी चाहिए आप लोग को तो। लेकिन कंडीशन है हाई हेलो मत करना, जो भी काम होगा डायरेक्ट आप लिखना। तो ये देख सकते हो पूरा मैं इसको सेट कर चुका हूँ कंप्लीट। और बीच में हमें डॉट डॉट लगा देना है, एक जगह पे मेरा भी हाथ लग गया था देख सकते हो। तो देखो वहाँ पे बस एक दाग हो गया ना, इसीलिए बोलता हूँ बहुत हिसाब से रखना पड़ेगा तो ऐसा गंदा नहीं दिखेगा केक। बट वहाँ पे मैं क्रीम का नोजल लगा दिया हूँ तो उतना ख़राब नहीं दिख रहा था। ये केक हो गया रेडी। कैसा बना एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलो।